अरियाना रोडवेज द्वारा लंबे समय बाज शुरू की गई जटलाना से रादोर की बस सर्विस तीन चार दिन के बाद ही बंद कर दी गई जिससे स्थानिय ग्रामिनों में रोश है स्थानिय लोगों ने बताया कि बस सर्विस शुरू हो जाने से जटलाना ख्षेत के कई गाव के लोगों को रादोर जाने के लिए आवाजाही में काफी फायदा हो गया था लेकिन कुछ दिन के बाद ही रोडवेज वारा ये बस सर्विस बंद कर दी गई जिससे ग्रामिनों में रोश है वहीं इस बारे जब रोडवेज के जीम बालक राम से बात की गई तो उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले ये सर्विस लोगों की मांग पर शुरू की गई लेकिन इस रूट पर परियाप्त सवारियां ना होने के कारण ही बस सर्विस को बंद कर दिया गया है। जिन विध्यारतियों का गत कक्षा में उत्करष्ट प्रदर्शन रहा उन सभी विध्यारतियों को स्कॉलर बैज लगा कर सम्मानित किया गया है। इंडों के बारे में रोल प्ले कर जानकारी दी। इस मोके पर स्कूल की चात्रा प्राची वा विशाखा ने भाशन प्रतियों गिता के माध्यम से सभी को खगोलिया विध्यान की विस्तार से जानकारी दी। कारेकरम के दोरान प्रधानाचारे बालकृषिन ने बच्चों की गतिविदियो की प्रशंसा करते हुए उन्हें भुविश्य में भी स्कूल में आयोजित होने वाले इस प्रकार के कारेकरमों में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। जन नायक जनता पार्टी की छात्र एकाई इन्सो के प्रदेश अद्यक्ष अजे राव ने कहा कि इन्सो ने हमेशा चात्रों के हकों की आवाज उठाई है। चात्रों को न्याय दिलवाने में इन्सो कभी पीछे नहीं रही। इन्सो ने हर्याना चंडिगर राज्यस्तान ही नहीं बलकि दूसरे प्रदेशों में भी चाप छोड़ी है। उन्होंने इस दोरान चात्र संग चुनावों को बहाल करवाने की बात भी कही और कहा कि हर्याना में भी चात्र संग चुनाव बहाल कराए जाएंगे। रादोर के गाम नाचरोन के राजकिये वरिष्ट मादमिक विध्याले में साइबर सुरक्षा को लेकर कारेकरम का आयोजन किया गया। इस दोरान चात्रों को साइबर सुरक्षा को लेकर विस्तार से जानकारी दी गई। प्रधाना चारे जगपाल सिंग ने बच्चों को साइबर सुरक्षा से जुड़े मुद्दों पर माता पिता वा अध्यापकों से चर्चा करने का संदेश देते हुए कहा कि आज का यूग तकनीक का यूग है इसलिए कोई भी तकनीकी से दूर नहीं रह सकता लेकिन तकनीको का सही उपयोग करना अत्यांत आविशिक है